एक कुंडली सौ समाधान देश की हर जोतिश्य पद्धती के समावेश के साथ संपोर्ण आकर्षिक और सबसे सटी एस्ट्रोसेज ग्रिहत कुंडली आज अभी लें क्यूंकि भविश्य में ही छिपे हैं जीवन के संकेट जैश्री गनिश्रायनमा दोस्तों स्वागत है आप सभी का दुनिया के नंबर वन जोतिश यूट्यूब चैनल इस्ट्रोसेज टीवी पर हर हफ्ते की तरह मैंने हराजपूत आपके सामने हाजर हो लेकर सापताहिक राश्रिफल इस वीडियो में बात करेंगे आपके इस हफ डाउन खुलने की बात भी थी बहुत जगे पे चीज़े नॉर्मल हो रही हैं मतलब देर देरे लोग जो है अपने लाइफ में जा रहे हैं लेकिन आपको एक बात समझने की बेहत जरूरत है कि यह जो कोरणा वाइरस है वो अभी भी हमारी सोसाइटी में बाहर है तो इसलि बात के लिए भी बहुत ही जिज़ादा खतर नाक है आपके साध आपकी निकलते हैं तो कोशिश करें जैतना कम हो सकी घर से बहुत जबर निकले ऊप्रत्र करकें जितनी ज्यादा बढ़तें इस चीज़े यह चीज़े शहीर रहें گी बाकि हम प्रांथना करें लाइफ जो हेसने कि आपको जहां आपको सब्सक्राइब करायेगा इसमें ना केवल आपके आर्थिक और करियर से जूड़ी भविश्यवानियां होंगी बलकि इसके द्वारा जो है आप अपनी कैसे रहेगे आपके वीक फैमिली लाइफ और सबसे इंप्पॉर्टन अब ही कि टाइम के लिए health, health से जुड़ी हुई जानकारियां जो है आपको information जो है हम इस वीडियो में देने वाले है यह राशीफल आपको बताएगा आपके आने वाले सप्ता को जो है कैसे शांदार बनाना है क्योंकि जब हमें पहले से कुछ चीज़े पता होती है तो हम planning अपनी उसी according करते हैं तो हमारे यह जो ग्रहो नक्षत्रों के आधार पर तयार किया गया राशीफल होता है इससे हमारी यही पूरी कोशिश होती है कि आपको हम पहले से ही आइडिया दे दें कि हर एंगल से आपका जीवन कैसा बीतने वाला है इन साथ दिनों में और किस तरीके से आपको दिशानियों को कम कर सकते हैं साथ ही आपको बताते हैं इस वीडियो में ग्रहों का गोचर तीस तेवहार मशुर हस्तियों का जनम दिन यह अपको पूरी इस वीडियो में मिलेंगी हिंदु पंचांकी घटा केनुषात इस सप्ता के शुडवात कृशन्पक्ष की एक अदशी तीधी यानि 18 मई से हो रेग है जब की सप्ता का अंत शुक्य पक्ष की द्वित्या थी यानि 24 माइको होगा सब्सक्राइश सब्सक्राइश इन सभी तीस्ते वहारों के बारे में हमारी चैनल पर अल्रेडी वीडियो डाली जाएंगी या फिर आप इसकी जानकारी के लिए क्या पूजा विधी होगी क्या मुहरत होगा आप हमारे वेबसाइट www.astroces.com पर जरूर विजित करें वहां भी आपको इन सारे तीस्ते वहार तो इस हफते जो है 24 माई को यानि हफते की आखरी दिन संडे को बुध ग्रह का मिथुन राशी में गोचर हो रहा है तो इस प्रकार जो है चंद्रमा के गोचर के सान साथ बुध ग्रह के गोचर का प्रभाव भी सभी 12 राशीयों के जातकों पर देखने को मिलेगा और बु दिन विशेश यानि बर्द्य स्पेशल बहुत सारे लोगों ने हमसे जो है कमेंट बॉक्स में यह लिखा था कि हम कुछ उनके लिए फेवरिट स्टार्स के मश्रूर हस्तियों के जनम दिन के बारें बताएं तो इस हफते 18 माई से 24 माई के बीच में सबसे पहले 18 माई को व शुहूर फिल्म निर्माता नरदेशक और अभिनेत्री राने मुखर जी के पती आदित्य चोपड़ा का जनम दिन है अगर आप इन में से किसी के फैन है आपको इनकी कुंडली देखनी है तो भी आप हमारे वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं आप वो देख सकते हैं वेबसाइट का एडर इस फिर से बता देते हैं www.astrosage.com तो ये जानकारिया हो गई overall अब जो राशी फल बताएंगे ये आपकी चंदर राशी पर आधारित है जो लोग नए हैं पहली बार आए हैं हमारे चानल पर या पहली बार जो इस वीडियो को देखर है जिनको नहीं पता है कि उनकी चंदर राशी और इमोन साइन क्या है तो जाएगी तो इस तरीके से आप चंदर राशी का पता लगाकर अपनी राशी के नुसार सापताहिक राशी फल की जानकारी हासिल कर सकते हैं तो ये तमाम जानकारियां होगे अब बारी आपके राशी फल की तो चलिए बात करते हैं इस वीडियो में करक राशी के जातकों के बारे में करक राशी वालों के लिए चंद्रमा का गोचर जो है इस सप्ता उनके नवम दशम और इकादश भाव में होगा संचार और वाणी के कारक ग्रह बुद्ध का गोचर आपकी द्वादश भाव में होगा हफते के आखरी दिन में सप्ता की शुरुआत में चंद्रमा जो आपके नवम भाव में होगा तो आपको भागे का पूरा साथ मिलेगा हालाक इस दौरान फैमली लाइफ में पिता के साथ थोड़ी बहुत नोग जोग हो सकती है इस दौरान आपको कोई भी ऐसी बात नहीं बोलनी चाहिए जिससे आपके पिता को ठेस पहुंचे इस र पूरा करने में किसी तरह की दिक्कत आ रही थी तो वह इस दौरान दूर हो जाएगी इस राशी के जो जातक कारोबार करते हैं उनके लिए समय उच्छा रहेगा आप अपनी कारोबार को नई दिशा दे पाने में काम्याब होंगे सब्ता क्यांत में चंद्रमा का गोचर आ पूरा नहीं कर पा रहे थे या किसी वजह से काम अटका हुआ था उसको भी इस दौरान आप पूरा कर सकते हैं वह दिग्रह का गोचर आपकी द्वादश भाव में होने से आपको मिले जुले परिणाम प्राप्त होंगे इस दौरान आपको खर्चों पर विशेश ध्यान पर देने की जरुत है वे वजह के खर्चे आपको मान सिक परिशानी दे सकते हैं 5 अस्ति साचेत रहने की जरूरत है वीधेशन संपरकों से लजभ होगा आपको इस अफनी पार्टनरिये को बहुत हीं आपने या הקोर्ल लूव मेंड को sensor को करना चाहिए अगर रिष्टे को मजबूत करना चाहते हैं तो अपने लव मीट को कोई अच्छा सा गिफ्ट दे मैरिड लोगों के लिए ऐसा मैं अच्छा रहेगा आप अपनी दभी भावनाओं को भी जीवन साथी को बता सकेंगे जिससे धामपत्य जीवन में खुशिया आएंगी जीवन में खास बहुत सारी जानकारियां दी ग्रहों के गोचर के बारे में होने वाले तीस्ते वहारों के बारे में सारी जानकारियां हैं, उम्मीद करते हैं जानकारियों की मदद से आप जो अपने सपता की प्लानिंग बहतरीन तरीके से करेंगे, बाकि जितने भी तीस्ते वहार आ रहे हैं सफते में, उनकी धेर सारी शुब काम लाएं, जिन लोगों का जनम दिन होता है 18 मई से 24 मई के निवाद, ऐसे ही प्यार बनाए रखेगा, हम भी कोशिश करेंगे, ऐसे ही हर हफ्ते आपको जानकारियां देते रहें, बाके मिलेंगे आप से अगली हफ्ते, तब तक हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और किसी का दिल मत दुखाईए, नमस्कार